नमस्कार साथियों मैं राजेंद्रमंडलो या आपका हमारे सेनल पर फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ और Important Extract का ये Part 2 हम लेकर आया हैं एक वीडियो में पहले बना चुका हूँ उसको ये दिया आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर दिरूर तो क्या तुम आओगे I ask हाप जोकिंग मजाक में मैं उससे ऐसा पूछ लेती हूँ आई यहां पर कोन है आई मतलब यहां पर इस लेसन की राइटर है ठीके ना तो पूछा जा सकता है तो हमें दियान रखना है अब इसमें होता क्या है कि साहेब नाम का एक रेक पीकर होता है जो कच्रा बीनता है या कच्रे से उप्योगी वस्तों है ढूंता है उसका नाम साहेब रहता है तो उससे यह पूछती है कि यदि मैं इसकुल सुरू करूँ तो क्या तुम इसकुल आओगे तो वो कहता है यस मतलब हाँ वो कहता है तो ही मतलब यहां पर कौण हो गया है साहेब हो गया है साहेब कौन है तो साहेब एक रेक पीकर है smiling broadly मतलब अच्छे से मुस्कुरा कर वो कहता है कि हाँ मैं आँँगा A days later I see him running up to me कुछ दिनों बाद मैंने देखा कि वह मेरी तरफ दोड़ते हुए आ रहा है कौन वो साहिब नाम का लड़का जिससे मैंने ये कहा था कि यदि मैं इस्कूल स्टार्ट करूँ तो क्या तुम इस्कूल आओगे Is your school ready? क्या तुम्हारा इस्कूल तेयार है? एसा किस ने पूछा? साहिब ने पूछा किस से पूछा? तो राइटर से पूछा It takes longer to build a school I say मैंने कहा कि एक इस्कूल को बनने में ये इस्कूल का निर्मान होने में टाइम लगता है Embressed at having made a promise that was not meant अब embraced का आर्थ होता है सब के सामने लज्जित होना सर्मिन्दा होना तो सर्मिन्दा होते हुए मैंने उसको एसा कहा कि एक इस्कूल बनने में टाइम लगता है क्यों? क्योंकि उसने उससे जो promise किया था वो fake promise था fake मतलब जूटा, नकली इसलिए वो सर्मिन्दा होती है But promises like mine Mine मतलब है यहाँ पर मेरा या मेरे Abound in every corner of his blink world अब यहाँ पर एक phrase आया है phrasal verb जिसको हम बोल सकते है Abound in इसका आर्थ होता है प्रचूर मात्रा में प्रचूर मात्रा में मात्रा में मतलब ज़्यादा तो इस प्रकार के जो वादे हैं जो promises हैं वो तो मेरी जो blink world है मेरी जो एक अलगी दुनिया मेरी जो है गरीबों वाली rake pickers वाली उसमें Abound in मतलब प्रचूर मात्रा में मुझसे इसे वादे किये जाते हैं जो कि पूरे नहीं होते हैं After months of knowing him I ask his name जब कुछ महीने बीद गए और मैंने उसको जान लिया पहचान लिया किसको लेखी का कह रही है कि कुछ महीनों बाद जब महीने बीद गए तो जब हमारी जान पेचान बढ़ गई तो मैंने उससे उसका नाम पूछा तो उस बच्चे का नाम क्या था साहिब ए आलम he announces वो अपना नाम क्या बताता है साहिब ए आलम बताता है he does not know what it means अब उसे इसका मतलब पता नहीं था उस लड़के को अपने नाम का मतलब पता नहीं था if he knew its meaning यदि वह अपने नाम का अर्थ समझता यजानता lord of the universe universe मतलब ब्रह्मान lord मतलब इस्वर मतलब ब्रह्मान का देवता या ब्रह्मान का भगवान उसके नाम का अर्थ है he would have hard time believing it यदि उसे पता चले कि मेरे नाम का अर्थ ये है तो उसे विश्वास करने में काफी समय लगेगा या मुस्किल से ही वो विश्वास करेगा कि मेरे नाम का अर्थ ये हो सकता है unaware of what his name represent अब इस चीज से वह aware नहीं है उसे जानकारी नहीं है कि मेरे नाम का क्या अर्थ है he roams the streets with his friend roam मतलब इदर उदर घूमना बटकना वो गलियों में अपने मित्रों के साथ भटकता है an army of barefoot boys मतलब उनका जो दल है army मतलब दल वो barefoot boys वाला है barefoot मतलब होता है नंगे पेर उनके पेरों में चपल जूते भी नहीं है who appears like the morning birds and disappear at noon वह उन सुबह के पक्षियों के समान रहते हैं जो सुबह तो दाना पानी चुगने के लिए आते हैं खाने पिने के लिए आते हैं और दो पहर के समय वहाँ गायब हो जाते हैं ठीके तो यहाँ पर इन barefoot boys की दुलना किस से की गई है morning birds से की गई है over the months जब महीने बीद गए I have come to recognize each of them कई दीन बीद गए तो वो जितने भी barefoot boys थे उनसे मेरी जान पहचान हो गई recognize का आर्थ होता है पहचान मट अब इस से related किस प्रकार के question पूछे गए हैं चले देखते है which literary device is there in sahib's name sahib का जो नाम था उस नाम में कौन से sahithi kupkaran का प्रयोग किया गया होते हैं समास होते हैं इसी प्रकार से English में भी होते हैं तो यहां पर जो literary device का use हुआ है वो होया है हुआ है irony का इसका आर्थ होता है ताना मारना क्या होता है ताना मारना या फिर किसी ऐसी इस्थिति आदी का अस आमानी इस्थिति का अंस जो लगेगी कोई विढमना हो या फिर लिट्ररि नाम में इसको देखा जाए तो इसका आर्थ होता है व्याज निंदा और भी देखें, सटायर है तो सटायर का आर्थ होता है व्यंग या उपहास करना फिर है paradox तो paradox का आर्थ होता है विरोधा भास मतलब वह बात जो वास्तों में सच हो परंतु देखने में साफ साफ जूटी लगे उसको paradox बोलता है Hyperboli इसका अर्थ होता है अतिशोक्ती क्या होता है अतिशोक्ती तो यहाँ पर उसका नाम जो था वह वास्तों में देखा जाए तो उसकी इस्तिती के हिसाब से एक ताना ही था क्योंकि वह था एक रेक पिकर कच्रे से उपियोगी वस्तु नहुनने वाला और नाम उसका था साहिव अलम और साहिव अलम का अर्थ क्या बताया गया है लोर्ड आफ यूनिवर्स ठीक है दोस्तों तो अप्सन नमबर बीस का सही रहेगा और आगे बढ़ें तो क्वेशन नमबर टू दिया गया है जिसे वाट डज फ्रेज अबाउंड इन मीन यहाँ पर इनुटिट कोमा आना चाहिए अबाउंड इन का अर्थ क्या है तो यहाँ पर ओप्सन दिये गए मैंने जब यह अभी एक्स्टेक पड़ाया तो उसी समय मैंने बता दिया था कि अबाउंड इन का अर्थ होता है प्रचूर प्रचूर मतलब संख्या में ज्यादा होना क्वांटिटी में ज्यादा होना पॉलिलेट विथ इसका अर्थ भी होता है प्रचूर मात्रा में प्रचूर संख्या में team in का अर्थ भी होता है प्रचूर, मैं आपको बता दूँ कि abound in, ये भी एक phrasal verb है pull it, let with, ये भी एक phrasal verb है ये क्या होते हैं, इनके लिए हम separate video आपके लिए बनाएंगे team in का अर्थ भी प्रचूर मात्राम होता है, और exist in large quantities का अर्थ भी यही होता है सबके सामने सर्मिंदा होना तो narrator मत्तब जो लेखी का है वो सबके सामने सर्मिंद की महसूस क्यों करती है, देखते हैं for making a fake promise क्योंकि उसने उससे जूटा वादा किया था, for making a promise that seek and keep उसने ऐसा वादा किया था कि जिसको वो निभा सके, for making a real promise वास्तविक वादा करती है, for not making any promise, उसने उससे कोई वादा नहीं किया था, इसलिए, option number first सही रहेगा, उसने उससे जूटा वादा किया था क्या जूटा वादा किया था, कि यदि मैं इसकोल खोलूं तो क्या तुम इसकोल आओगे यह वादा किया था, और वो अपना वादा पूरा नहीं कर पाई, इसलिए, वो impressed महसूस करती है चोथा question है, what was the full name of साहब, साहब का पूरा नाम क्या था, तो साहब का पूरा नाम था, साहब A, आलम ठीक है दोस्तों, पांचवा question है what did the writer ask साहब साहब से writer क्या पूछती है, तो पहले ही line में आप देखियेगा, यहाँ पर लिखा हुआ है if I start a school, will you come यह इसका answer हो जाएगा मतलब साहब से पूछती है, यदि मैं school खोलू हूँ, तो क्या तुम इस school आओगे next extract दिया गया है इसी में, इसी lessons लिया गया है जैसे I sometimes find a rupee even a 10 rupee note कभी कबार मुझे एक rupee मिल जाता है और 10 का note भी मिल जाता है साहब से जाता है साहब से पूछा जाता है कि तुम यह कच्रे में क्या ढूंगते रहते हो तो वो साहब कहता है कि कभी कबार मुझे एक rupee मिल जाता है और 10 rupee का note भी मिल जाता है साहब ऐसा कहता है His eyes lighting up ऐसा कहते हुए उसकी आँखों में एक चमक थी When you can find a silver coin in heap of garbage garbage मतलब कच्रा heap मतलब धेर तो वो कहता है कि यदि आपको कच्रे के धेर से चांदी का सिक्का मिल जाता है You don't stop this crowning तो फिर आप ढूंडना बंद नहीं करोगे इस crowning का आर्थ होता है searching Searching मतलब ढूंडना या फिर looking for Looking for का आर्थ भी होता है ढूंडना For there is hope of finding more मतलब आप इस उमीद में और ज़्यादा ढूंडते जाओगे कि आपको और भी कुछ मिलेगा It seems that for children बच्चों के लिए ये कच्रा क्या है Garbage है जे meaning different from what it means to their parents मतलब जो बच्चे हैं उनका इस कच्रे का आर्थ बच्चों के लिए इस कच्रे के ढेर का आर्थ एक अलग है और उनके जो parents हैं उनके लिए इसका आर्थ अलग है कैसे अलग है For children, it is wrapped in wonder बच्चों के लिए तो ये है एक आश्चर उन्हें इसा लगता है कि इस कच्रे के ढेर में बहुत कुछ दबा हुआ है छिपा हुआ है For elders, it is means of survival बड़ों के लिए ये जीवन जीने का साधन है Survival का आर्थ होता है जीवन व्यतीत करना Especially, विकट परिस्थितियों में जीवन व्यतीत करने को Survival बोलते है One winter morning एक दिन ठंड के या सर्दियों की सुबह I see साहेब standing by fenced gate of the neighborhood club एक दिन सर्दियों की सुबह में ने देखा कि साहेब जो है वह एक पडोस में जो क्लब है उस क्लब के gate पर खड़ा हुआ है उस fence के पास खड़ा हुआ है अब यहाँ आई कोन है आई मतलब राइटर है राइटर उने देखा Watching two young men dressed in white और वो क्या देख रहा था कि दो यूवा लड़के जिनोंने सफेद कपड़े पहने है Playing tennis जो कि tennis खेल रहे है I like the game He hums Hums का आर्थ होता है भिन भिनाना या फिर खुद से ही बाते करना बढ़ बढ़ाना मुझे यह खेल पसंद है यह ऐसा कौन कहता है साहिब कहता है Content to watch it standing behind the fence जो कि उस क्लब के बाहर से ही उस खेल को देख रहा है जो अंदर खेल रहे हैं उनको I go inside when no one is around He admits और वो इस बात को भी स्विकार करता है admit का रहत होता है स्विकार करना accept करना वो यह भी कहता है कि जब यहाँ पर कोई नहीं रहता है तो मैं अंदर चला जाता हूँ कहाँ पर उस क्लब में अंदर The gatekeeper lets me use the swing और पिर जो gatekeeper है वह मुझे swing करने देता है swing का आर्थ होता है जूला जूलना अब देखते हैं किस प्रकार के question पूछे गए हैं से पहला है what does scrounging mean scrounging का क्या आर्थ होता है तो scrounging का आर्थ होता है ढूंडना looking for मतलब ढूंडना searching मतलब ढूंडना seeking मतलब भी ढूंडना तीनों का आर्थ ढूंडना है तो all of these यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आगे बढ़े which literary device has been used in I sometimes find a rupee मुझे कभी कबार एक rupee मिल जाता है इसमें कौन से साहित्य कूपकरण मतलब literary device का use हुआ है तो देखते हैं यहाँ पर पहला दिया गया है पहला दिया गया है इसको इसका जो pronunciation है इसका pronunciation होगा सिनेक डकी ठीके मतलब इसका अर्थ यह है कि उध्याण के तोर पे जैसे हम कोई सी बड़ी बात को कहने के लिए कुछ सब्दों का इस्तमाल करते हैं जैसे हम यहाँ पर हम यह कह दे है कि 50 head of kettle यह किस के लिए कहा गया है kettle मतलब पसू head मतलब सीर 50 head of kettle तो हम समझ जाएंगी कि कितने जानवर होंगे 50 होंगे तो 50 head किस के लिए कहा गया है for cows कितनी cows तो 50 cows के लिए इसका इस्तमाल किया गया है ठीके दूसरा paradox है जिसका अर्थ होता है विरोधभास epithet तो epithet का अर्थ होता है उपाधी विशेशक या फिर उपाधी से संबंदित और metonmy तो metonmy का अर्थ होता है उपलक्षन नाम यह न तो यहाँ पर सही answer जो इसका होगा A वाला होगा अब letter device जो है या फिर figure out speech जो है इसके लिए हम special videos आपके लिए बनाएंगे तो वहाँ पर आपको और अच्छे से clear हो जाएगा next question है what were the two young men playing though you are व्यक्ति क्या खेल रहे थे तो वो tennis खेल रहे थे अगला है for the children it is wrapped w-a-r-p-p-d wrapped मतलब होता है धका हुआ होना in wonder wrapped in wonder अगला है I like the game he hums ठीके देखे यहाँ पर लिखा हुआ है I like the game he hums content आएगा है रिक्तिस्थान में क्या आएगा content to watch यहाँ क्या आएगा content आएगा lesson number two से ही Lost Spring से एक और extract यहाँ पर important category वाला हमने लिया हुआ है जिसे दिया गए Mukais insists on being he John Master देखिए lesson number two Lost Spring में दो stories है पहली story जो थी वो साहेब के उपर थी जो की एक रेकपीकर होता है दूसरी story जो है वो Mukais के उपर है जिसका परिवार जो है वो क्या करता है वहाँ Bengal maker होते हैं मतलब चूड़ी बनाने वाले होते हैं तो दूसरी story से लिया गए मुकेस इंसिस्ट on being his own master मुकेस खुद का मालिक बनना चाहता है आई विल भी ये motor mechanic और वो कहता है कि मैं motor mechanic बनना चाहता हूँ ऐसा वो कहता है मैंने पूछा है कि क्या तुम कार के बारे में कुछ जानते हो आई मतलब यहाँ पर कौन है लेखी का है कि कार के बारे में तुम कुछ जानते हो तो वो कहता है मैं कार चलाना सीख जाऊंगा he answer मेरी आँखों में आँखे डाल कर वो है ऐसा कहता है कि मैं कार चलाना सीख जाऊंगा अब उसका यह जो सपना है यह एक मिराज के समान मिराज क्या है मिराज मतलब होता है मरी चिका मरी चिका क्या होता है मरी चिका मतलब रेगिस्थान में आपने देखा होगा कि यात्री को पानी भरा हुआ दिखाई देता है लेकिन जब वो उसके पास जाता है तो वहाँ कुछ नहीं होता है उसको बोलते हैं दरश्टी भ्रहम या फिर भ्रहम तो उसका जो सपना है वो एक मिराज के समान है जो कि फिरोजाबाद की गलियों में या यहां उड़ने वाली धूल में वहा दुंदला पड़ चुका है फिरोजाबाद क्या है? famous for its bangles या अपनी चूडियों के लिए प्रसिद्धे फिरोजाबाद में चूडिया बनाई जाती है every other family in फिरोजाबाद is engaged in making bangles फिरोजाबाद का हर दूसरा परिवार चूडिया बनाने में व्यस्त है यह चूडिया ही बनाता है तो कई पीडियों से चूडिया बनाते हुआ है it is the center of India's glass blowing industry where families have spent generations working around furnaces furnaces का अर्थ होते हैं बट्टी तो यहां के जो परिवार हैं वह कई पीडियों से generations से बट्टियों के सामने glass को blow करते हैं काज को पिगला कर उनको चूडियों के आकार में परिवर्तित करते हैं इसलिए यह इंडिया का glass blowing industry कहा जाता है फिरो जाबाद welding glass मतलब काज को जोड़ना making bangles फिर उससे चूडिया बनाना for all women in the land it seems और ऐसा लगता है कि इस पूरी प्रत्वी पर जितनी भी चूडिया बनाई जाती है जितनी भी महिला है चूडिया पहनती वो यहीं से जाती हो यहीं बनती हो इसा लगता है अब किस प्रकार के question पूछे गए हैं देखते हैं जैसे पहला है what is फिरोजाबाद famous for मतलब फिरोजाबाद किस प्रकार के लिए famous है तो four bangles चूडियों के लिए famous है what does miraj mean miraj का क्या आर्थ होता है option दिये हैं जैसे hypertension, illusion, intuition या beautification तो यहाँ पर hypertension का आर्थ होता है उच्छ रक्त चाप illusion का आर्थ होता है द्रश्टी भ्रहम intuition का आर्थ होता है मनो भाव या सहज बुद्धी और beautification का आर्थ होता है सौंदरी करण option number B इसका सही रहेगा miraj का आर्थ होता है द्रश्टी भ्रहम मरी ची का जिसको हम बोलते है third है what is mukesas attitude towards life मतलब अपने जीवन के लिए mukesas का attitude कैसा था उसका अंदाज कैसा था То pessimistic था Omnipotent था optimistic था या realistic था देखें pessimistic जो है तो pessimistic का आर्थ होता है निरासावादी Omnipotent का आर्थ होता है सर्वसक्तिमान सर्वसक्तिसाली optimistic का आर्थ होता है आसावादी तो option number C इसका सही रहेगा अब उसको optimistic क्यों कहा गया है? उसको optimistic इसलिए कहा गया है क्योंकि उसका जो परिवार है वह तो कई पीडियों से चूडिया बनाते हुए आ रहा है लेकिन उसकी इच्छा क्या थी? मोटर मेकेनिक बनने की थी मतलब उसको किसी और काम करने की आसा थी इच्छा थी इसलिए उसको optimistic कहा है अगला question है what does every other family in फिरोजाबाद engaged in? फिरोजाबाद का हर परिवार किस चीज में engaged रहता था? व्यस्त रहता था? making toys खिलोने बनाने में, making bengals चूडिया बनाने में, making zoos जूते बनाने में, making clothes कपड़े बनाने में तो option number B इसका सही रहेगा making bengals अगला है what does mucas announces? मucas क्या कहता है? I will be a master, I will be a merchant, I will be a motor mechanic, I will be making red traps तो यहाँ पर आएगा I will be a motor mechanic, मतलब में एक motor mechanic बनना चाहता हूँ ठीक है दोस्तों, यहाँ merchant का अर्थ व्यापारी होता है, red traps मतलब चूहे दानी होता है लेकिन वह तो mechanic बनना चाहता था, तो option number C इसका सही रहेगा ठीक है दोस्तों इसी प्रकार के वीडियो से दिया आप चाहें और अपनी class 12th की अच्छे से त्यारी करना चाहते हैं चाहे वो flamingo हो, vistas हो, writing skill हो, जिसे letter, application, report, composition, grammar तो यह सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी, channel को subscribe करें और playlist में जाकर इन videos को जरूर देखें Thank you very much for watching and please take care of yourself, thank you once again